Hi. So today first update is about Uttarakhand. So after 70 days of rescue mission 41 workers को जो सिलक्यारा बारकोट के टनल में फंसे हुए थे उन्हें रेस्क्यू कर लिया गया है और इसी चीज़ को लेकर गवर्नमेंट की बहुत ही तारीफ हो रही है। So next update is about India government. So government ने अभी due to increasing digital payment fraud के चलते बहुत ही बड़ा कदम उठाया है। उन्होंने ऐसे 70 नंबर को सस्पेंड कर दिया है जिस नंबर से सस्पिशियस अकाउंट ट्रांजेक्शन हुए हैं, मतलब ऐसे ट्रांजेक्शन जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। और इसी चीज़ को लेकर ऑफिशियल सीनियरों की एक मीटिंग बिठाई जाएगी। लेट्स सी कि वो आगे क्या करते हैं। So next update is about Kaun Banega crorepati. तो इन रिसेंटली Koun banega crorepati के एपिसोड में हरियाणा के एक 14 साल के लड़के ने, जिसका नाम मयंक है, उसने 1 करोड़ रुपए जीत लिए हैं और ये पहला यंगेस्ट लड़का है जिसने Kaun banega crorepati में 1 करोड़ रुपए जीते हैं। और क्वेश्चन क्या था मैं बताता हूँ। वो कौन सा ऐसा यूरोपियन कार्टोग्राफर है, मतलब जो नक्शा बनाते हैं, जिसने अमेरिका के लिए नए महाद्वीप का नक्शा बनाने और नाम देने का क्रेडिट दिया गया है? सर के ऊपर से गया ना, मेरे भी। आंसर है Martin Waldseemüller. So next update is about Virat Kohli. So after odi world cup 2023 according to source बताया जा रहा था कि Virat Kohli अभी कुछ समय के लिए क्रिकेट से ब्रेक ले रहे हैं। वैसे अभी एक न्यूज़ आई है कि Virat Kohli ने बीसीसीआई को इन्फॉर्म किया है कि वो इंडिया टूर जो साउथ अफ्रीका में है वहाँ वाइट बॉल वाले मैच को नहीं खेलेंगे, वो टेस्ट सीरीज को खेलने के लिए कंसिडर कर सकते हैं। So next update is about Indian cricket team coach Rahul Dravid. तो अभी कुछ समय पहले एक न्यूज़ आई थी कि आफ्टर वर्ल्ड कप 2023 राहुल द्रविड़ का कॉन्ट्रैक्ट एंड हो गया है, जो कि एक्चुअल में हो भी गया था। लेकिन टीम इंडिया की ग्रोथ को देखते हुए बीसीसीआई ने डिसीजन लिया है कि राहुल द्रविड़ और उनकी टीम का कॉन्ट्रैक्ट को और आगे एक्सटेंड कर देंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो राहुल द्रविड़ के अंडर टीम इंडिया का परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया रहा है और बीसीसीआई इसी चीज को कंटिन्यू करना चाहती है। So next update is about Shubman Gill. Well all guys you know IPL 2024 के ऑक्शन में hardik pandya गुजरात टाइटंस से मुंबई इंडियंस में चले गए थे और अब वो मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलेंगे। और इसी चीज को लेकर गुजरात टाइटंस के नए कैप्टन शुभमन गिल बनेंगे। गुजरात टाइटंस ने यूट्यूब में शुभमन गिल का एक वीडियो रिलीज किया जहां पे शुभमन गिल कैप्टनसी को लेकर कुछ बातें कहते हैं। वो बोलते हैं कि कैप्टनसी के साथ बहुत सी चीजें आती हैं, जैसे कमिटमेंट, डिसीजन, लॉयल्टी और डिसिप्लिन, और मैं इन सभी चीजों को पूरी करना चाहूंगा as a captain. So next update is about Salaar movie. जैसे कि आप सभी को पता है कि केजीएफ मूवी ने बहुत ही बढ़िया बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन किया था। तो सलार मूवी के डायरेक्टर प्रशांत नील से कुछ सवाल पूछे गए कि क्या ये मूवी भी केजीएफ जैसी होगी, बट उन्होंने इस चीज़ को लेके पूरा क्लियर स्टेटमेंट दे दिया है कि प्लीज़ आप इसे दूसरी केजीएफ कंसीडर करके मत जाइएगा, क्योंकि ये एक दूसरी कहानी होगी। तो जो भी इसे केजीएफ टाइप की मूवी समझकर जाने वाला है तो प्लीज़ इस बात का ध्यान रखें। So next update is about Florida. तो फ्लोरिडा में अभी एक बहुत ही खतरनाक इंसिडेंट हुआ। हुआ कुछ ऐसा था कि एक वुमेन ने अपने बॉयफ्रेंड की आंख में निडल मार दी क्योंकि वो दूसरी लड़की को देख रहा था, और जब उस लड़की को रियलाइज हुआ कि उसने कुछ गलत कर दिया तो उसने वो घर छोड़कर चली गई। तो भाई बच के रहो यार, देख लो।
So next update is about 50 years old uncle, जहां पर रॉकी और रानी की प्रेम कहानी की शूटिंग हुई थी, जहां पर एक बंगला दिखाया गया था रंधावा पैराडाइज के नाम से। वहां पर एक 55 इयर्स ओल्ड अंकल का मर्डर हो गया। वो वहां पर एक वेडिंग को अटेंड करने गए थे, तभी उन्हें गोली से शूट किया गया। तो next update is about 56 years old man. तो एमपी के जबलपुर से एक न्यूज़ आई है कि छप्पन साल के एक बुजुर्ग आदमी जिन्होंने मैथमेटिक्स में एमएससी एग्जाम को क्लियर किया है। हैरत की बात यह है कि उन्हें इस एग्जाम को क्लियर करने में 25 साल लग गए और उन्होंने 23 बार ट्राई कर चुका है और फाइनली उन्होंने इस एग्जाम को क्लियर कर लिया। और इस जर्नी को वो तपस्या कहते हैं और वो इसी चीज़ को लेकर आगे कहते हैं कि मैं हमेशा से ही इस एग्जाम को क्लियर करना चाहता था ताकि मैं मैथमेटिक्स में पोस्ट ग्रेजुएट कहलाऊं। क्या बात है uncle. So next update is about Kapil Sharma. Kapil Sharma IndiGo flight से बहुत ही नाराज है फॉर डिले। हुआ कुछ ऐसा था कि आठ बजे फ्लाइट से वो कहीं जाने वाले थे और वो बस से प्लेन तक भी पहुंच गए थे, लेकिन 50 मिनट बस में वेट करने के बाद उनकी टीम कहती है कि पायलट जो है वो भी ट्रैफिक में फंस गया है और इसी चीज़ को लेके वो बहुत नाराज़ दिखे और उन्होंने कहा हमें अभी तक आठ बजे तक टेक ऑफ कर देना चाहिए था, लेकिन अभी नौ बज के बीस मिनट हो चुके हैं, अभी तक पायलट कॉकपिट में ही नहीं है। Shameless. So next update is about Elon Musk. तो एलन मस्क की अभी एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जहां पर वो एडवर्टाइजर से एक्स प्लेटफॉर्म को छोड़ने के लिए बहुत ही नाराज दिख रहे थे और उन्होंने वहां पे सीधा कह दिया एफ योर सेल्फ। और वो आगे कहते हैं अगर तुम में से कोई भी मुझे ब्लैकमेल करना चाहता है पैसों को लेकर, गो एफ योर सेल्फ। भाई इनका तो खतरनाक ही सीन चलता है यार। So next serious update about in Bihar. तो बिहार के बेगूसराय में दो नर्सरी में पढ़ने वाली बच्चियों का रेप हो गया। तो उनका जो ड्राइवर था वो उन्हें स्कूल से लाना ले जाना करता था और एक दिन उसने बच्चियों को डेजर्ट प्लेस लेके गया और उन्हें असॉल्ट करने लगा। बस ड्राइवर का नाम है सिकंदर राय और बच्चों के पेरेंट्स द्वारा ही उन्हें पकड़ा गया जब वो भागने की कोशिश कर रहा था और अभी उन बच्चियों का अस्पताल में ट्रीटमेंट चल रहा है। So next update is about share market. तो इंडियन शेयर मार्केट में पहली बार बीएसई में लिस्टेड कंपनियों की वैल्यूएशन ने फर्स्ट टाइम फोर ट्रिलियन डॉलर का माइलस्टोन को टच किया है। और जब ये मूवमेंट हुआ तब उस समय बीएसई सेंसेक्स में 30 शेयर ओवर 670 पॉइंट्स में ट्रेडिंग कर रहे थे और तब उनका रेट था छियासठ हज़ार आठ सौ सैंतालीस। Thank you.